artificial intelligence की वजह से अगले पाँच वर्षों में दुनिया भर में नौकरियों का बाजार बदलने वाला है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि साल 2027 तक दुनिया भर में 8.3 करोड़ रोजगार खत्म हो जाएंगे और 6.9 करोड़ रोजगार नए बनेंगे। यानी पाँच वर्षों में करीब एक करोड़ चालीस लाख नौकरियां ये एआई निगल जाएगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का कहना है कि इस दौरान भारत में करीब 22 फीसद रोजगारों में बदलाव होगा। सर, बड़ा सवाल ये कि कौन-कौन से रोजगार खत्म होंगे?
जी, हमने इस पर विस्तार से Economicom में एक बार चर्चा की थी कि एआई के आने के बाद कौन सी नौकरियां बदलेंगी। मध्य स्तर पर जो प्रोसेस से जुड़े हुए रोजगार हैं उन पर सबसे ज़्यादा असर होगा और सबसे ज़्यादा असर होने की संभावना शुभम उन्हीं क्षेत्रों में है जिन क्षेत्रों में आईटी या सूचना तकनीक पहले से मौजूद है और इसीलिए सूचना तकनीक कंपनियों ने छटनी शुरू की है। तो कई सारे ऐसे क्षेत्र जो सूचना तकनीक सेवाएं देते हैं जहां लोगों को डेटा क्रंचिंग के लिए, डेटा एनालिसिस के लिए रखा जाता है, वो सारा काम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए होगा क्योंकि artificial intelligence data data analysis करेगी। इसके अलावा जो मध्य लेवल के सर्विस प्रोवाइडिंग के जॉब्स हैं उनमें भी आईटी का एआई असर करेगी। और तीसरा महत्वपूर्ण हिस्सा हिस्सा होगा जहां कंपनियां रोबोटिक्स का और डेटा एनालिसिस का इस्तेमाल करके अपने अपने बिजनेस प्लान्स को भी तैयार करेंगी। इस हिसाब से आ, से सबसे बड़ा असर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सूचना तकनीक पर ही पड़ने वाला है, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के का बाजार है। और इसके लिए डब्ल्यू एफ ने अपनी रिपोर्ट में ये भी कहा है कि 44 परसेंट के आसपास पूरी दुनिया में श्रम शक्ति ऐसी है, चवालीस परसेंट के आसपास ऐसी श्रम शक्ति है, ऐसे लेबर हैं जिन्हें तत्काल रीस्किलिंग की ज़रूरत होगी, जिन्हें तत्काल नए ट्रेनिंग की ज़रूरत होगी, जिन्हें तैयार करने की ज़रूरत होगी कि उन, उनके स्किल सेट्स बेहतर किए जाएँ ताकि वो तकनीक के जो शिफ्ट के साथ अपने आप को तैयार कर सकें।